नमस्कार, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज मैं आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम में Female Reproductive System, स्त्री प्रजनन तंत्र का कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में बता रही हूँ। पिछले वीडियो में मैंने आपको स्त्री प्रजनन तंत्र के कौन-कौन से पार्ट्स हैं, कैसे उन पार्ट्स में किस प्रकार से निषेचन होता है और गर्भरोपण कैसे होता है, इन सारे चीज़, इन सारी बातों के बारे में बताया था। ये भी बताया था कि अगर एक अंडाणु एक शुक्राणु से विभेदित होता है तो ए गर्भ में, है ना, माता के गर्भ में सिंगल बच्चे का परवरिश होता है, मतलब एक बच्चा पेट में रहता है। पेट में कितना रहेगा? एक ही बच्चा रहता है, दो बच्चे नहीं रहते हैं। खुदा न खास्ते, इसी बात को मैं आगे बढ़ाते हुए कह रही हूँ कि अगर एक, ये कई बार होता है ना ऐसा, एक ही है अंडाणु, एक ओवम है स्त्री का, एक ओवम अगर दो शुक्राणु ने विभेदित कर दिया, दो शुक्राणु अलग-अलग आकर के विभेदित कर दिया, है ना, तो ये बच्चा जो होगा वो जुड़वा बच्चा होगा। कैसा बच्चा होगा? ये जुड़वा बच्चा होगा, जिसकी, जिसकी शकल सूरत, शकल सूरत कैसा होगा? डिफरेंट होगा। किससे डिफरेंट होगा? इन दोनों बच्चों में आसा, मतलब कि अलग-अलग शकल होगा, अलग सेक्स भी हो सकता है। एक अगर इसमें लड़का होगा तो दूसरा लड़की भी हो सकता है, एक लड़का होगा तो दूसरा लड़की भी हो सकता है, क्योंकि स्पर्म क्या है? दो है, अलग-अलग स्पर्म गया है और एक ही ओवा को, एक ही को उसने विभेदित किया है, एक ही अंडाणु को दो स्पर्म ने विभेदित किया है, तो जुड़वा बच्चा होने की संभावनाएँ होती हैं और वो अलग-अलग हो सकता है। इसमें से एक लड़का हो सकता है और एक इसमें लड़की भी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों लड़का भी हो जाए, ज़रूरी नहीं है, दोनों लड़का भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा आपके स्पर्म के क्रोमोजोम्स किस तरह का जीन्स उसने प्रोवाइड करवाया, किस तरह के क्रो-, क्रोमोजोम्स दिया है। ऐसा भी होता है कई बार आप देखते होंगे कि जुड़वा बच्चे जो होते हैं, है ना, एक जैसे होते हैं शकल सूरत, जो अक्सर आप पिक्चरों में देखते होंगे, तो इसमें क्या होता है कि दो अंडाणु, दो अंडाणु अलग-अलग, दो अंडाणु अलग-अलग स्पर्म से अगर विभेदित हो जाता है, है ना, अलग-अलग फर्टिलाइज होता है, तो पर भी दो बच्चे पैदा हो सकते हैं, जुड़वा बच्चा भी होगा, जुड़वा बच्चा भी होगा जो कि असम बच्चा होगा। असम मतलब असम जुड़वा बच्चा होगा जिसका शकल सूरत चाल चलन सब अलग होगा, क्योंकि इसमें देखो ओवा भी अलग है और यहाँ पर स्पर्म भी अलग है, जुड़वा बच्चा होगा। कई बार क्या होता है, ऐसा भी देखने को मिलता है कि एक ही ओवम है ना, एक ही ओवम को दो स्पर्म या ऐसे समझो कि दो ओवम है, दो ओवम को एक ही स्पर्म है ना, इस तरह से फर्टिलाइज कर देता है, विभेदित कर देता है। तो सेम जो दोनों होगा बच्चा वो एक जैसे होगा, जिसको हम सम जुड़वा बच्चा कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? सम जुड़वा बच्चा कहते हैं कि एक अंडा, एक, अ, स्पर्म, एक शुक्राणु दो अंडाणु को विभेदित कर रखा है अकेला ही। अंडाणु क्या है? दो है, तो तो ये स्पर्म एक है तो एक जैसे ही बच्चे पैदा होंगे। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम आपको बताते हैं थोड़ी सी टेस्ट ट्यूब के बारे में समझो। टेस्ट ट्यूब बेबी का नाम आपने सुना, आजकल खूब पेपर में आता है टेस्ट ट्यूब बेबी। क्या होता है कि कई बार किन्हीं कारणों से माता अगर गर्भ धारण नहीं कर पाती है या पिता का स्पर्म जो ज़्यादा संख्या में होना चाहिए 20 मिलियन ही है या इससे कम है, उस स्थिति में स्पर्म जो है इतनी संख्या में नहीं होता है कि लड़की प्रेग्नेंट हो सके, 20 मिलियन से कम होता है। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि लाखों की संख्या में स्पर्म होते हैं, जिसमें से कोई एक स्पर्म जो सबसे मजबूत होता है, बलवान होता है, शक्तिशाली होता है, वही दौड़ के जाता है और ओवम को फर्टिलाइज करता है, है ना। ये दौड़ के गया, इनमें से लाखों में से एक निकलता है और फर्टिलाइज करता है और यहाँ पर निषेचन की क्रिया हो जाती है। जब निषेचन की क्रिया हो जाती है तो मैंने आपको बताया था फिर वो कहाँ चला जाता है, फैलोपियन ट्यूब में। ये आपका फैलोपियन ट्यूब है, यहाँ पर आकर के निषेचन की क्रिया होती है, है ना। यहाँ निषेचन की क्रिया होती है फैलोपियन ट्यूब में, और यहाँ पर आपका यूट्रस है, ये वाला पार्ट आपका यूट्रस है। तो यूट्रस में बच्चे का ये धीरे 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 करके ये वाली चीज़ है जो जाइगोट है, है ना। और उस दौरान अगर आपसे पूछा जाए कि जब फैलोपियन ट्यूब में स्पर्म है और ओवा है और जाइगोट बन गया यहाँ पर, तो इसको भोजन कौन दे रहा है? ये तो माता के गर्भ तक पहुँचा नहीं है, तो इसको भोजन और पानी कौन दे रहा है? तो यहाँ पर फैलोपियन ट्यूब कौन दे रहा है इसको? फैलोपियन ट्यूब ही इसको ऑक्सीजन और दूसरे पोषक तत्व प्रोवाइड करवा रहे हैं इस जाइगोट को। जब मैंने बताया कि जब स्पर्म और ओवा आपस में फ्यूज हो जाते हैं, एक हो जाते हैं, मिल जाते हैं, तो जो सेल बनता है उस सेल को कहते हैं हम जाइगोट। इस जाइगोट का जीवित रहने के लिए फैलोपियन ट्यूब ही ऑक्सीजन और दूसरे पोषक तत्व तो जो है प्रोवाइड करवाते हैं। धीरे धीरे ये जायगोट है ना, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के माध्यम से पहुंच जाता है गर्भाशय में, यूट्रस में। ये यूट्रस है, यहाँ पर जायगोट है, पहुंच जाता है, यहाँ पर इसका सेल डिवीजन होता रहता है और सेल डिवीजन से फिर जो एक पिन के सिर के बराबर जायगोट रहता है, बालक का जो शुरुआत होती है एक पिन के सिर के बराबर होता है, वो धीरे धीरे देखे नौ महीना में आकर के वो पूर्ण परिपक्व शिशु के रूप में विकसित हो जाता है और फिर वो सर्विक्स से होते हुए और योनि द्वार से होकर के बाहर बच्चा निकल जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। अब ये देखो, यूट्रस के तीन पार्ट हैं जो मैंने कल भी बताया था और आज भी बता रही हूँ। यूट्रस के मुख्य है तीन भाग, और तीन भाग ये क्या करता है, ये यूट्रस है, है ना। गर्भाशय के मुख्य तीन भाग हैं। पहला भाग आउटर पार्ट जो होता है वो कहलाता है पेरीमेट्रियम। बाहरी भाग इसको बाह्य परत बोलो या आप इसको पेरी, पेरी मतलब होता है आउटर, पेरीमेट्रियम कहते हैं। बीच का जो पार्ट होता है वो कहलाता है मायोमेट्रियम और अंतर का पार्ट होता है वो कहलाता है एंडोमेट्रियम। और ये क्या है, एक मांसल है, परत है, मांसल परत है जो कि शिशु के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। अगर प्रश्न ये पूछा जाए कि शिशु का विकास कहाँ होता है, फैलोपियन ट्यूब में होता है या यूट्रस में होता है, तो आप सीधे इसका आंसर दोगे कि गर्भाशय में होता है। कल एक लड़की ने पूछा था कि अगर मैडम वो गर्भाशय में ना पहुँचे जायगोट और उसका प्रतिस्थापन यूट्रस में नहीं हुआ, फैलोपियन ट्यूब में ही रह जाए तो क्या होगा? तो क्या इस स्थिति में क्या होगा कि जायगोट का बढ़वार के लिए चाहिए जगह। फैलोपियन ट्यूब एक नली है, एक पतली सी नली है जिसमें इतनी जगह नहीं होती है कि जायगोट वहाँ डेवलप हो सके, वहाँ पर शिशु का निर्माण हो सके, उसको खाने के लिए, उसको पीने के लिए, उसको ऑक्सीजन के लिए इतनी चीज़ें प्रोवाइड नहीं होती, पतली सी नली होती है। और इसके चार पार्ट होते हैं। पहला पार्ट जो इसका होता है फैलोपियन ट्यूब का, वो तो होता है मोटा। कहाँ होता है मोटा? जो आपके यूट्रस के पार्ट में है। दूसरा पार्ट ये होता है सकरा, जिसको हम कहते हैं इस्थमस।
जिसमें जिसका पार्ट होता है ना, पहला पार्ट होता है यूट्रस वाला पार्ट, या ये वाला पार्ट जो होता है यूट्रस का पार्ट है, गर्भाशय वाला, जहाँ से गर्भाशय की, जहाँ से फैलोपियन ट्यूब गर्भाशय से अलग होता है, मतलब शुरू होता है, तो ये पार्ट होता है इसका मोटा। और बी ये वाली पार्ट जो होती है, बीच वाला पार्ट होता है सकरा, ये होता है ढाई सेंटीमीटर, एक इंच के बराबर। ये नली कितनी होती है? एक इंच के जितनी होती है। और इसके बाद इसका एक पार्ट होता है एम्पुला, मोटा वाला पार्ट, मोटा वाला पार्ट होता है इधर का जो होता है, जिसको कहते हैं एम्पुला पार्ट, ये और भी लंबा होता है एम्पुला वाला पार्ट, और सात सेंटीमीटर होता है लंबाई इसकी, सात सेंटीमीटर। और जिसका लास्ट का पार्ट होता है जिसको हम कहते हैं इन्फंडिबुलम, जिसमें उंगली समान कई सारे उभारे होते हैं। तो ये है आपका फैलोपियन ट्यूब। अब ये फैलोपियन ट्यूब में अगर, जैसा कि आपने एक प्रश्न पूछा था कि मैडम अगर फैलोपियन ट्यूब में जायगोट रहा और वो यूट्रस तक नहीं पहुंच पाएगा तो क्या होगा? तो इस स्थिति में क्या होगा कि जायगोट का पूर्ण विकास नहीं हो पाएगा और इस नली के दबाव के कारण, है ना, ये नली के दबाव के कारण ये कुछ समय ही चार से छः सप्ताह में ही, चार से छः सप्ताह में ही ये फट जाएगा। चार से छः सप्ताह में ये डेढ़ से, है ना, मतलब एक से डेढ़ महीना में या ज़्यादा से ज़्यादा ढाई महीना में, इससे ज़्यादा नहीं होगा और ये रप्चर हो जाएगा, फट जाएगा। फट जाएगा तो क्या होगा? एबॉर्शन हो जाएगा, जिसको हम कहते हैं अस्थाई, अस्थाई गर्भपात। इसको क्या बोलेंगे? अस्थाई गर्भपात बोलेंगे, है ना, एबॉर्शन हो जाएगा इस स्थिति में। तो फैलोपियन ट्यूब में कभी भी, कभी भी, कभी भी फैलोपियन ट्यूब में बच्चा का विकास नहीं होता है, अस्थायी रूप से एबॉर्शन हो जाता है, जिसको हम कहते हैं है ना, अस्थायी गर्भपात। और कई बार मान लो कि बच्चा और भी बड़ा हो गया, ढाई महीना तीन महीना का हो गया, तो इस स्थिति में ये फैलोपियन ट्यूब को ही फाड़ देगा। ऐसा भी केसेस देखने को मिलता है, है ना। इस फैलोपियन ट्यूब को फाड़ करके बाहर निकल जाएगा और माँ और बच्चा दोनों के लिए ये स्थिति खतरनाक होगी। इसलिए फैलोपियन ट्यूब का काम केवल है अंडवाहिनी नली, इसको इसलिए कहते हैं अंडवाहिनी नली, इसलिए कहते हैं कि केवल ये अंडाणु का वहन करता है, यहाँ पर ये स्थान प्रदान करता है जहाँ पर शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिलते हैं, निषेचन की क्रिया होती है। और जब निषेचन की क्रिया कंप्लीट हो जाती है तो धीरे धीरे ये अंडाणु क्या होता है, नॉन मोटाइल होता है, मतलब अगतिशील होता है, ये यूट्रस तक नहीं पहुंच पाता है। तो धक्के दे दे करके, धक्के दे दे करके इसमें जो क्या होता है ना, फैलोपियन ट्यूब इस तरह से सिकुड़ता है, फैलता है, सिकुड़ता है, फैलता है और गर्भरोपण आपके यूट्रस में हो जाता है। फिर यूट्रस में प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन, दो तरह के हार्मोन निकलते हैं। स्त्री जब प्रेग्नेंट होती है तो दो तरह का हार्मोन निकलता है। एक हार्मोन होता है प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन और दूसरा होता है ओस्ट्रोजोन हार्मोन। ये दे याद रखना, प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन ही, ये जो हार्मोन है ना, वो यूट्रस में जगह प्रदान करता है। ये हार्मोन जगह प्रदान करता है, कहाँ से? कि जगह प्रदान करता है कि यहाँ पर हमारा बच्चा पलेगा, बढ़ेगा, मतलब स्थान देता है। इसके बाद यहीं पर ओस्ट्रोजोन हार्मोन, जो प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन है, बच्चे का विकास में मदद करता है। निकलता कहाँ से है? ये मदर के प्लेसेंटा से, मतलब यूट्रस के प्लेसेंटा से निकलता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, और गर्भ को रोक करके रखता है। कई बार आप देखते हो कि चार महीना या पाँच महीने या छः महीना में बच्चे का आ, आ, मतलब कि बाहर निकल जाता है, मैच्योर बर्थ हो जाता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन ही पूरे नौ माह तक, जब तक शिशु मैच्योर नहीं होता है तब तक प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन गर्भ को रोक करके रखता है, बच्चा को बाहर निकलने नहीं देता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कहाँ से निकलता है? प्लेसेंटा से। और जो सामान्य औरत है, है ना, उसमें प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो है वो निकलता कहाँ से है? कॉर्पस ल्यूटियम से। कहाँ से निकलेगा? कॉर्पस ल्यूटियम से। एक चीज और बता रही हूँ आपको, एक चीज और बता रही हूँ, ये जो स्त्री प्रजनन तंत्र है, पुरुष प्रजनन तंत्र है, आपने देखा ना, महिला नसबंदी नाम सुना होगा, महिला नसबंदी। इस स्थिति में क्या करते हैं, है ना, ये फैलोपियन ट्यूब है, इसी ट्यूब को कट कर दिया जाता है। जब ट्यूब को कट कर दिया जाता है तो अंडाणु यहाँ तक नहीं आ पाता है और स्पर्म जो है यहाँ से जा नहीं पाता है और फिर मदर जो है सो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती है। बात समझ में आ गया। ट्यूबेक्टोमी क्या हुआ, जो पहले मैंने बताया था आपको, वास डिफरेंस, ये वास डिफरेंस है, है ना, तो वास नसबंदी, यहाँ से इसको नस को काट दिया जाता है तो पुरुष नसबंदी कहलाता है। यहाँ से स्पर्म आगे जो टेस्टिस से है, टेस्टिस से स्पर्म आगे नहीं बढ़ पाता है, पहुँच पहुँच नहीं पाता है। और यहाँ पर महिला नसबंदी मतलब कि नलबंदी इसको कह सकते हो, क्योंकि ये अंडवाहिनी नली है, इसी नली को काट दिया जाता है। समझ गए बात को? इसके बाद एक चीज़ और बता रही हूँ, आप यही सुन लो। टेस्ट ट्यूब बेबी का नाम आपने सुना होगा। तो टेस्ट ट्यूब बेबी में जिस जो महिला सामान्य रूप से गर्भधारण नहीं कर पाती है तो वो क्या करती है, अपने बच्चे को जन्म देने के लिए अपने पति का अंडाणु, है ना, और अपना स्वयं का, अपने पति का शुक्राणु, सॉरी शुक्राणु, है ना, स्पर्म और अपना अंडाणु, ये चिकित्सक की मदद से एक टेस्ट ट्यूब में निकाला जाता है और यहाँ पर बाहर में इसकी प्रतिक्रिया कराई जाती है, यहाँ पर निषेचन कराया जाता है। यहाँ जब इसकी निषेचन हो गया, फिर इस निषेचन को गर्भरोपण जो है या तो स्वयं के पेट में कर लेती है अथवा किसी दूसरे के औरत के महिला पेट में उसको आरोपित करती है, तो जिसको हम सेरोगेट मदर कहते हैं। समझ, सेरोगेट मतलब क्या होता है कि वो महिला जो अपने पेट में अपने शिशु को पालना नहीं चाहती है, जैसे बड़े-बड़े हीरोइन हैं जो सोचती है कि हमारा पेट खराब हो जाएगा, क्योंकि यूट्रस जो है फैल जाता है। पूरे नौ महीने में यूट्रस का जो सामान्य लंबाई चौड़ाई होती है वो छः से साढ़े सात गुना या आठ गुना तक फैल जाता है, तो आकार आकृति बिगड़ जाता है। उस आकार आकृति को बनाए रखने के लिए जो सोचती है कि नहीं भाई मैं तो हीरोइन हूँ और मेरा तो एकदम बॉडी फिट होना चाहिए, तो आप क्या करते हैं इस जायगोट को, है ना, जो जायगोट उन्होंने बाहर करवाया टेस्ट ट्यूब में, इसको फिर किसी गरीब महिला को दे देती है कि तुम हमारे बच्चे को पालो, हम तुम्हें खान पान देंगे, सब कुछ देंगे, है ना, और बच्चा जब बड़ा हो जाएगा, जब बच्चा पैदा हो जाएगा तो तुम मुझे दे देना। इसमें डॉक्टर साहब भी पैसा कमाते हैं, उस लेडीज़ को भी पैसा मिलता है, और इस तरह से इसको कहते हैं सेरोगेट मदर। तो दो चीज़ें आपको समझ में आ गई, सेरोगेट मदर समझ में आ गई, है ना, टेस्ट ट्यूब बेबी समझ में आ गई। तो चलो आज मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ, और अगर इससे संबंधित कोई प्रश्न होगा तो मुझे बताना, मैं ज़रूर बताऊंगी और आपकी मदद करूंगी। अंडवाहिनी नली के चार पार्ट होते हैं, अगर कोई पूछे कि फैलोपियन ट्यूब के कितने पार्ट हैं तो चार पार्ट है ना, चार भाग में बटा हुआ, एक यूटेराइन पार्ट, दूसरा इस्थमस पार्ट, है ना, तीसरा इन्फंडिबल पार्ट और लास्ट में ये वाला फिम्ब्री वाला पार्ट। और यूट्रस के भी तीन स्तर होते हैं, और जो प्लेसेंटा बनता है बीच वाला स्तर बनाता है। ये चीज़ मैंने आपको डिटेल्स में बताई है। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एपिसोड के साथ, तब तक जाने के दो इजाज़त, बाय बाय। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे बच्चों की भी मदद करें। Thank you.